लंबा वक्त बीत चुका है कुमकुम भाग्य में प्रग्या की जलग देखे हुए फैंस हर एपिसोड को इस उमीद में देखते हैं कि शायद इस पार स्रीथी की जलग शो में दिखाई दे जाए लेकिन फैंस को निराशा ही हाथ लगती है सोशल मीडिया के हर प्रटफॉर्म पर फैंस यही सवाल उठा रहे हैं कि आखिर प्रग्या उन्हें शो में कब दिखाई देने वाली है आखिर कौन से है वो बजह जिसके कारण स्रीथी ने शो से दूरी बनाई है तो क्रेजिफो टिवी आपको वो तीन रहसे बताने वाला है जो प्रग्या के गायब होने की सबसे बड़ी वजह हो सकती है क्या है वो तीन रहसे जिनके कारण स्रीथी है शो से दूर बताते हैं आपको एक एक करके पहला रहसे कोविट का बढ़ता हाहकार है कारण वर पूरे देश में कोविट के केसिस लगातार बढ़ रहे हैं माया नगरी मुंबई जहां तमाम शोज की शूटिंग होती है वहां के हाला दिनो दिन खराब होते जा रहे हैं कई स्टार्स तो अभी से ही इस वाइरस की चपेट में आ चुके हैं और क्वारिंटीन हैं ऐसे में हो सकता है कि कोविट के कारण ही स्रिती शो में वापसी ना कर रही हो आपको बता दे कि कुछ वक्त पहले ही शो के लीड आक्टर शभीर आलुवालिया और उनकी पूरी फामिली भी कोविट के प्रकोप से खुद को बचा नहीं पाए इस बात का खुडासा तब हुआ जब शभीर की वाइफ काची ने हाल ही में एक पोस्ट के जरीए इस बात की इन्फोर्मेशन अपने फैंस के साथ शेयर की शभीर भी स्रिती की तरह शो में काफी टाइम से नजर ना ही आ रही ऐसे में हो सकता है कि कोविट के बढ़ते को हराम के कारण ही फिलहाल स्रिती शो में वापसी ना कर रही हो दूसरा रहस से नए ट्रैक को भढ़ाने की मेकर्स की प्लैनिंग तो जैसे कि आप जोनते ही हैं कि कुछ वक्त पहले ही शो में लंबा लिपाया है जिसके बाद से शो की कहानी नए के दार यानि की अभी प्रग्या की बेटियों प्रांच एरिया पर फोकस हो गई है ऐसे में हो सकता है कि मेकर्स चाहती हो कि स्रिती जाके बिना वो कुछ वक्त ये देखे कि ये नए ट्रैक कैसे प्रफॉर्म करता है आखिर ओडियन्स इस नए ट्रैक को कैसा रिस्पॉंस देती है और मेकर्स इसी स्ट्रेटिजी के कारण ही फिलहाल स्रिती को शो से दूर रख रहे हो वैसे भी देखा जाए तो ओडियन्स को शो का नए ट्रैक काफी भा रहा है प्राची के साथ रंबीर की कैमिस्ट्री भी काफी जमती नचरा रही है और नए ट्रैक को ओडियन्स का काफी पॉजिटिव रिस्पॉंस मिल रहा है हो सकता है कि कहानी को देखते हुए फिलहाल मेकर्स स्रिती की वापसी कुछ वक तक ना करवाए और तीसरा रहसे स्रिती का लॉंग प्रे विल स्रिती जाक के कंदों पर पिछले कई सालों से ये शो नौन स्टॉप चला रहा था पिछले कई सालों से स्रिती बिनारू के इस शो को आगे लेकर आए जब भी इस तरह का कोई भी डेली सोप होता है तो उनके मेल लेड स्टार्स को सास लेने तक की फुरसत नहीं मिलती क्योंकि शोज पर TRP को लेकर इतना ज्यादा प्रेशर होता है कि स्टार्स दिन रात एक कर देते हैं ऐसे में अपने शोग को सकसेस बनाने में वो विकेशन तक नहीं जा पाते ऐसे में अपनी मेंटल हेल्थ को बरकरार रखने और खुद को रिफ्रेश करने के लिए स्टार्स को लॉंग विकेशन की ज़रूर पढ़ती है ऐसे में जब मेकर्स ने शोग का ट्रेक बदलने की प्लैनिंग की तो स्रीती ने भी इस मौके को जाने नहीं दिया और शोग से फ्री होकर निकल पड़ी है लॉंग विकेशन पर जिसकी कई फोटोज और वीडियोज खुछ शृती जहाने भी शेयर की है इन वीडियोज और फोटोज में देखा जा सकता है कि शृती अपने करीबी दोस्तों के साथ विकेशन कैसे इंचॉय कर रही है आला कि अब सृती कब तक शो में वापसे करती है ये देखने वाली बात होगी वेला आप सृती को शो में कितना मिस कर रहे हैं बताईगा जरूर नीचे कमेंट सेक्शन में और ये भी क्या किरोने क्या लगता है क्यों नहीं लौट रही सृती शो में बताईगे अपने राए नीचे कमेंट सेक्शन में